हेलो फ्रेंड्स, Amina boutique में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आपको ये जो कमीज के साइड में इस तरीके के border आते हैं, इसको मैं चाक में यूज़ करने का तरीका सिखाऊंगा। यानी कि कमीज़ के जो चाक होते हैं ना, जैसे देखिए मैंने कुर्ता पहना है और ये चाक ओपन होते हैं, तो इस साइड में आप फिनिशिंग से border कैसे लगा सकते हैं, दो तरीके सिखाने वाला हूँ। अगर आप ये दो तरीके सीख लेते हैं कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। चाहे आप यहाँ पे border लगाएं, चाहे आप यहाँ पे कोई लेस लगाएं, ऐसी फिनिशिंग के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखना। और दोस्तों वीडियो बड़ी होगी, ये चीज़ आप खासतौर पर ध्यान रखें, क्योंकि मैं बहुत तसल्ली बख्श आपको सिखाऊंगा, एक एक पॉइंट आपको समझाऊंगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देख लेना, हो सकता है दोबारा देखने की ज़रूरत भी ना पड़े। तो ये आपको कमीज़ में सबसे पहले क्या करना होगा कि ये जो कमीज़ है ना, इस कमीज़ का ये जो border है, हमारे पास कपड़ा इसका सवा दो मीटर और ये वन साइड आपका border है, तो आप एक साइड इतना ले लो और एक इधर ले लो, तो टोटल सवा दो मीटर हमारे पास ये border है। हमें सबसे पहले क्या करना है, कमीज की ये साइड तो हमारी प्लेन होती है, इस साइड से आधा इंच छोड़ते हुए पूरे border को कटिंग कर लेना। अच्छा, काफ़ी लोग क्या करते हैं, मेरे से भी गलती होती थी, हम ना डबल में कपड़ा रख के ऐसे कटिंग कर लेते थे। दोस्तों प्रिंट होता है ना, तो कभी कभी क्या होता है, कैंची चलाने से ना border भी कट जाता है। आपको border उतारना हमेशा इस तरीके से आधा इंच के मार्जिन से सिंगल सिंगल करके पूरा border उतारना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये border उतारने के बाद कैसे यूज होगा वो मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले border उतारेंगे, उसके बाद कमीज कटिंग करके गला बनाना हो, फिटिंग की सिलाई लगानी हो, सब करने के बाद जब हम चाक फोल्ड कर लेते हैं उसके बाद ये border लगाया जाता है। तो मैं आपको इसमें सिखाऊंगा कि अगर आपको आगे border लगाना है तो कैसे यूज लगा सकते हैं आप, और अगर आपको आगे पीछे border लगाना है चाक में सिर्फ, तो कैसे लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं हम ऑनलाइन क्लासेस के बारे में। तो अगर कोई भी घर बैठे हमारी क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है, सूट क्लासेस, ब्लाउज क्लासेस, हमने दो नाम दिए हुए हैं। सूट क्लासेस में बहुत सी चीज़ें जैसे पैंट प्लाजो, ब्लाउज में भी बहुत से तरीके के ब्लाउज पैटर्न्स हैं। तो आपको सारी जानकारी जो स्क्रीन पे नंबर दिया गया है इस पर मिल जाएगी। और साथ ही दोस्तों अगर आपको हमारे पैटर्न्स भी परचेस करने हो तो इसी नंबर पे दोस्तों आपको पैटर्न्स की डिटेल भी मिल जाएगी। अब दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जो चीज़ मैंने आपको बताई पहले आपको सबसे पहले वो काम कर लेना है। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे नेक तो नहीं बनाया, लेकिन साइड फिटिंग लगा करना चाकू को फोल्ड कर लिया, ठीक है। घेरे को इसमें हम बाद में फोल्ड करेंगे। तो चाक फोल्ड करने का सबसे पहला जो काम होगा वो दोस्तों आपको यहाँ पे ना आयरन करनी है। ये जो चाक है ना इस पर आयरन कर लेनी है। तो मेरा हाथ अड़ेगा बीच में, मैं यहाँ पे देखिए आयरन कर लेता हूँ। आयरन करने से क्या है, ये चाक बैठ जाएगा। अब मैं एक जगह आपको आगे आगे लगा के दिखाऊंगा और एक जगह हम आपको दोनों साइड लगा कर दिखाएंगे। इसलिए मैंने यहाँ पे देखिए भाई पास से दिखाऊँ, मैंने ये जो सिलाई है ना पक्की लगाई है, यहाँ पे तुरपाई नहीं होगी, ठीक है। क्यों नहीं होगी? क्योंकि जितना हमारा ये चाक है ना इससे ज़्यादा चौड़ा हमारा ये border है, तो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी, ये नज़र नहीं आएगी। इसी तरीके से दोस्तों हम दूसरी साइड है, यहाँ पर भी हमें आयरन कर लेना है।
अब देखिए दोस्तों, चाक को फोल्ड करने का तरीका बिल्कुल सेम है, तो ये चीज़ मैंने स्किप कर दी है। तो आप कोई भी कमीज़ वाली वीडियो को देख सकते हो चाक को मैं कैसे फोल्ड करता हूँ। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, मैं घेरा पहले फोल्ड करता हूँ, इसलिए इसमें चाकू को पहले फोल्ड करना है। अब देखिए फिनिशिंग से बैठ चुके हैं। अब हमें यहाँ पे ना, मैं आपको पहले आगे आगे वाला चाक लगा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमें देखना फ्रंट पल्ला कौन सा है। दोस्तों फ्रंट पल्ला हमारा ये वाला है, यानी कि हम ऐसे लेके आएंगे तो हमें ये भी चेक करना होता है कि अगर आपको आगे आगे चाक चाहिए तो फ्रंट पल्ला कौन सा है, तो हमारा फ्रंट पल्ला ये है। अब यहाँ पर आने के बाद हमें सबसे पहले border को नापना होगा। तो हम यहाँ पर भाई पास में आना, यहाँ से हम तकरीबन इतना निशान में डेढ़ इंच नाप लेता हूँ, इंची टेप से डेढ़ इंच का ये निशान लगा दिया, ठीक है। अब मेरे को एक border लेना है, यहाँ पे रखूँगा और ये जो लंबाई में जहाँ तक आ रहा है ना, इससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा आधा पौना इंच एक्स्ट्रा लेके दोस्तों मैं इसे कटिंग कर लूँगा। वैसे कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लोगों को मैं एक नई चीज़ सिखाऊंगा ना, इसलिए। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लो आपके पास आयरन है यानी प्रेस है और आप चाहते हो फिनिशिंग में इसको बनाना, तो भाई थोड़ा घूम के आओ इस साइड से या उस साइड से दिखा सकते हो तो बताओ, हाथ आएगा मेरा, घूम के आ जाओ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो border है, हमें बस इसको क्या करना है, जितना border दिखाना है। अब मैं जैसे यहाँ पर ये दिखाना चाहता हूँ क्रीम वाली लाइन, तो हमें क्रीम वाली लाइन पे इसको ऐसे रखना है, ठीक है। और यहाँ पे हल्की आयरन लगानी है, ये देखिए इस तरीके से। ये ज़रूरी करना है आपको ऐसे करके, ये हमने कर लिया। अब दोस्तों एक चीज़ और, यहाँ पे किनारे वाली जो साइड होती है ना, ये थोड़ा खिंचाव होता है इसके अंदर, तो आप इसको पहले या बाद में इस किनारे को कटिंग करके निकाल देना, वरना इससे ना झोल पड़ती है। इस चीज़ का ध्यान रखना, फिनिशिंग से काम करना है तो ये बात का आपको ध्यान रखना होगा। तो जैसे हमने ये कर दिया, इसमें क्या सिलाई नहीं लगेगी और आपने इसे फिनिशिंग में फोल्ड कर दिया। अब इधर वाला जो हिस्सा है ना, इधर भी देखिए हम इसे फोल्ड करेंगे फिनिशिंग के साथ। ये देखिए मैंने इसको ऐसे रखा और इसको एक बराबर ऐसे मिलाया और यहाँ पर इसको प्रेस कर लिया। देख रहे हैं ये बैठता जाएगा फिनिशिंग के साथ। आपको जितना चौड़ा border दिखाना है इस तरीके से प्रेस लगा लें। अब प्रेस लगाने के बाद अब दोस्तों आपको एक बार ऐसे करना और यहाँ से ना ऐसे करके एक बार हल्का सा खींच के प्रेस लगा लेनी है, हल्का सा बिल्कुल, जिससे कि border में थोड़ा जो टेढ़ा मेढ़ा है वो सही हो जाए। तो ये देखिए border हमारा बन चुका। अब इसको लगाने के लिए हम मशीन पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है हमने चाक का निशान लगा दिया। और एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, यहाँ पर हम एक चकोटी लगाते हैं कपड़ा, जिससे कि चाक ना फटे। आप ये पहले से पहले लगा सकते हो, ठीक है। अब मैं इसको इस तरीके से रख लेता हूँ। रखने के बाद जो border हम भी हमने फोल्ड किया है ना, इसको हम इस तरीके से रखेंगे। एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको, कई border ऐसे होते हैं उसमें फूल का चक्कर होता है कि ऊपर की तरफ आ रहा है। अगर इस तरीके की कोई दिक्कत हो या इस तरीके की कोई चीज़ हो तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि कौन सा हिस्सा ऊपर जा रहा है, वहीं पर लगाएं। अब देखिए मैं इसको ना एक बराबर ऐसे रखता हूँ और हल्की सी सिलाई लगाता हूँ, ठीक है। अब सिलाई आप यहाँ पर क्रीम कलर के धागे से लगाना, मैं यहाँ पे सेम ग्रीन कलर का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, आप लोगों को क्लियर दिख पाए। अब इसको एक बराबर ऐसे रख के लगाएंगे सिलाई। ये देखिए आराम से सिलाई आपको लगानी है। बस ये वाला जो हिस्सा है ना, बस इसको ऐसे पकड़ना है और आराम से रखना है और सिलाई लगानी है, ठीक है। इसी तरीके से आपको एक बराबर रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो ये देख रहे हैं आप, जैसे मैं सिलाई लगा रहा हूँ ना, सेम आपको इसी तरीके से border रखते हुए सिलाई लगानी है। अब देखिए जहाँ हम यहाँ पर आएंगे हम, तो इधर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो हम देख रहे हैं ना अंदर की साइड में कपड़ा फोल्ड है, बस ये कपड़े को ऐसे करके ना, ये जो फोल्ड है इसको ऐसे करके ये वाली साइड में आपको नाखून लगा लेना है ऐसे। ऐसा ना हो कि कपड़ा आपका ऐसे फंस जाए, नहीं, ये नहीं होना चाहिए, यही फिनिशिंग है। इस पर ऐसे नाखून लगा लिया, अब इसको हम ऐसे कर देंगे, ठीक है। अब देखो ऊपर तक आपको फिनिशिंग दिखती होगी, बस आपको एक बराबर यहाँ पे मिलाना है। जहाँ पे चाक ओपन है ना उस साइड में पहले सिलाई लगाते हुए आएंगे वहाँ तक। देखिए जहाँ तक चाक ओपन है वहाँ तक सिलाई लगाते आएंगे। उसके बाद अब बात आती है दोस्तों, हमारा चाक यहाँ तक है, देखिए यहाँ तक, तो हमें ना सीधा ऐसे करके फोल्ड नहीं करना, सीधे फोल्ड में वो लुक नहीं आती। आपको क्या करना है, पहले एक बार आपको ऐसे फोल्ड कर लेना है सीधा, फिर उसके बाद ये वाली साइड है ना, अब देखिए मैंने ना थोड़ा पीछे लेना था, चलो मैं थोड़ा ऊपर लगा लेता हूँ, इसे खोलना ही पड़ेगा मुझे। ये देखो, क्योंकि ना मुड़, मुड़, मुड़ना भी आपको दिखना चाहिए। ये देखिए मैं यहाँ सिलाई लगा लेता हूँ थोड़ा सा। अब देखिए दोस्तों, मान लीजिए हमारा ये निशान है, तो इस निशान पे आपको नाप लेना है और हम सबसे पहले इसको ऐसे करेंगे। ये एक फोल्ड हो गया भाई, दिख रहा है ना क्लियर। अब इसको हम ऐसे एक नोक बनाएंगे ऐसे करके, देख रहे हो आप, ये जैसे मैं नोक बना रहा हूँ। तो अगर कोई लेस भी आप लगा रहे हैं ऐसे लगाना। आप देखिए यहाँ पे पकड़ने के बाद अब इसको एक बराबर ऐसे रख देना है, और रखने के बाद ना दोस्तों आप लगाएंगे सिलाई। ये देखिए यहाँ सिलाई लगाने के बाद अब इसको बिल्कुल जो फिटिंग की सिलाई है ना उसके किनारे किनारे से आपको मिलाते हुए इस तरीके से सिलाई लगानी है। अब ये लगाने के बाद इसको ऐसे घुमा लेंगे। अब ये घुमाने के बाद पहले मैं धागा कट कर लेता हूँ। याद रखें धागा हैंड टू हैंड कट करते रहे अगर कहीं पे आप उतार रहे हो। अब ये वाली जो साइड है देखिए कैसे जा रहा है ना ये, अब बस आपको ना इससे ऐसे रखना है, नीचे नहीं जाना चाहिए, इसको एक बराबर ऐसे रख के ये वाली साइड में इसको ऐसे खींचना है। अब देखना कहीं झोल तो नहीं पड़ रही, बस इसको ऐसे रख के आप लगाएंगे यहाँ सिलाई तिरछे में, फिर इसको ऐसे घुमाएंगे और आप लगाएंगे यहाँ पे सिलाई। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हिस्सा हो गया, अब इसको हम ऐसे हाथ करेंगे और ये सिलाई लगाएंगे ऐसे करके, ठीक है। देखो किस तरीके से मैं सिलाई लगा रहा हूँ, सेम आपको ऐसे ही यहाँ पे सिलाई लगानी है।
तो सिलाई लगाने के बाद अब दोस्तों हम यहाँ चेक करेंगे कि हमारा border कैसा लगा। आप एक बार देखें, यहाँ पे चाक आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग के साथ यहाँ पर हमना हमारा border लगा है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें चेक करना है कि हमारी जो सिलाई थी वो कहीं उतरी तो नहीं, ये चीज़ चेक करनी है। ये बिल्कुल सही है, यहाँ पे कोई झोल नहीं। और अंदर की साइड में देखो, ये देखो इस साइड में आपका कोई झोल नहीं है, हल्का ये कपड़ा है, इतना आता है, कोई इससे दिक्कत नहीं होगी। तो ये एक पहला तरीका है। आप इस तरीके से अगर फ्रंट फ्रंट में आपको चाक लगाने हैं तो आप इसी तरीके से लगाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको एक तरीका सिखाता हूँ कि आपको फ्रंट में और बैक पल्ले वाले में, यानी कि फ्रंट वाले पल्ले में चाक में और बैक वाले पल्ले चाक में, दोनों में किस तरीके से आप border लगाओगे एक साथ, वो सिखाता हूँ। और दूसरी चीज़, अब दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसमें मैंने आपको प्रेस से फिनिश करने का तरीका बताया था, लेकिन अब मैं आपको वो तरीका बताऊंगा किसी के पास मान लो प्रेस नहीं है तो वो किस तरीके से यहाँ पर इसको border को लगा सकता है। अब देखिए दोस्तों, अब मान लीजिए आपके पास प्रेस नहीं है, ठीक है, तो आपको इस तरीके से करना है, या कभी लाइट चली जाती है प्रेस से तो आपको ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे रख के ना आपको यहाँ पर लगानी है कच्ची सिलाई, एक पैर के मार्जिन से बस इसको ऐसे पकड़ना है थोड़ी थोड़ी दूर पर, जितना आपको यहाँ पे दिखाना है वो मैं आपको पहले समझा चुका हूँ। और यहाँ कच्ची सिलाई लगानी है, ठीक है, जैसे मैं लगा रहा हूँ सेम, बस एक बराबर ऐसे पकड़ना है और यहाँ सिलाई लगानी है। देखिए इसी तरीके से, तो इसी तरीके से दोस्तों आप पूरी कच्ची सिलाई इस वाली साइड में लगा लें। फिर मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ। तो ये सिलाई लगाने का जो फ़ायदा है ना वो ये है कि जब हम border को लगाएंगे, ठीक है, प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसको बाद में हम कच्ची सिलाई को खोल देंगे। तो ये तो हो गया कच्ची सिलाई वाला तरीका। एक तरीका और है, ये वीडियो देखने के बाद आपको ना प्रॉब्लम ही नहीं होगी, इसलिए मैंने बोला था थोड़ी बड़ी वीडियो होगी। अब देखिए इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब होता क्या है कि इसमें बिल्कुल सेम कलर के धागे से हम बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगाते हैं, लेकिन ये होती है पक्की सिलाई, ठीक है, ये खुलेगी नहीं, तो आपको बिल्कुल फिनिशिंग से किनारे पे एक सिलाई लगानी है। और आप यकीन मानो मैं हमेशा इसी तरीके से ही लगाता हूँ। ये जो अभी अब आपको दिखा रहा हूँ ना, मैं अपने बुटीक में ऐसे ही लगा के देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होती, बढ़िया, इससे टाइम बच जाता है, खोलने का चक्कर भी नहीं रहता, तो मैं इस तरीके से देता हूँ। तो आपको जो अच्छा लगे आप अपने हिसाब से लगाना, ठीक है, ये नहीं कि मैं बता रहा हूँ आपको, वो मैं तरीके बता रहा हूँ आपको, ठीक है, लगाना आपको कैसे वो आपको डिसाइड करना है। तो देखिए इसी तरीके से इधर वाली साइड को आप पूरी सिंगल सिलाई लगा लें और ये पक्की सिलाई है। अब दोस्तों देखो यहाँ पर मैंने आपको सिंगल border लगाने का तरीका बताया जिससे आप फ्रंट फ्रंट में लगा सकते हो। अब मैं आपको बता रहा हूँ वो तरीका जिससे आप आगे वाली साइड में और बैक वाली साइड में, यानी दोनों चाक में एक साथ लगाओगे। तो इसके लिए border कट नहीं करना आपको, बस इसको एक बराबर ऐसे रखना है। देखो मैं बिल्कुल भी कोई चीज़ स्किप नहीं करूँगा, जिससे कि आप आराम से देख पाएँ। देखिए मैं एक बराबर रखूँगा इस तरह को, और ना ये चाक में झोल नहीं पड़नी चाहिए, इसको एक बराबर ऐसे बिठाना है, खींचना नहीं है, बस ख़त्म करना है, झोल नहीं पड़नी चाहिए बस, और सिलाई लगानी है। अब जैसे मैं सिलाई लगा रहा हूँ ना, आप देखते जाएँ एक बराबर, तरीका वही होगा, बस आपको एक बराबर इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगानी है। तो ये चीज़ मैं स्किप नहीं करूँगा बिल्कुल भी, आप आराम से देखो, ठीक है।
अब जब यहाँ पर आएंगे हम तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जितने ऊपर आपको लगाना है चाक वो आपको देखना है, अंदर की साइड से भी आपको फिनिश कर लेना है। मैं यहाँ पर एक नाखून लगा लेता हूँ। अब दोस्तों जाहिर सी बात है मैंने उस साइड में डेढ़ इंच ऊपर लगाया था, तो यहाँ भी हम डेढ़ इंच का निशान लगा लेते हैं, ठीक है। अब ये देखिए मेरा निशान डेढ़ इंच का हो गया। अब हमें क्या करना है, पहले ना इसको इस तरीके से सिलाई लगाते हुए आना है। देखिए जब इस साइड में आऊँगा ना, अब यहाँ पर ये वाली जो साइड है, अब देखो मेरा हाथ कैसे चलेगा। अब इसको हमें ना ऐसे फोल्ड कर लेना है, ठीक है। जैसे मैंने फोल्ड किया, अब ये देखना निशान, निशान यहाँ तक है और फोल्ड करना है थोड़ा नीचे तक, ठीक है। ये देखो इस तरीके से बस आपको ऐसे फोल्ड करना है। जब आपका निशान तक ये बिल्कुल बराबर आ गया, जैसे कि आप देख सकते हैं ये बराबर आ गया और इस साइड में फिनिशिंग से कोना निकल गया और ये हिस्सा भी आपका सीधा आ रहा है। बस आपको यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। ये देखो अब ये सिलाई लगाते हुए आप यहाँ तक आएंगे। अब इसको हम ऐसे घुमाएंगे, ठीक है, और इसको ऐसे घुमाकर ये वाली साइड को ऐसे फोल्ड करके यहाँ मिला देंगे। देखो ऐसे ये मिलाकर हल्का सा सिलाई लगाएं और अब इधर ले आएँ और इसको एक बराबर मिलाते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे नोक बन चुका है बिना जोड़ के। और अब इसको दोस्तों एक बराबर लगाते हुए नीचे तक लेके आएंगे। और ये मैं पूरी चीज़ स्किप नहीं कर रहा हूँ, इससे आप आराम से देख पाएंगे आखिर हमने border को लगाया कैसे, ठीक है। ये देखो अब यहाँ पर हम इसको उतार देंगे और इस border को कर लेंगे कटिंग, ठीक है। अब हमारे पास सिर्फ इतना ही border बचा है, देख सकते हो हम, यानी कि हमारा ये बैक साइड वाले चाक में नहीं होगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, आगे वाले चाकों में border लगा देते हैं, बाजू में border लगा देते हैं, या फिर गले बाजू में border लगा देते हैं, या फिर हम आगे चाक में घेरे में और दूसरे फ्रंट मतलब फ्रंट वाले पल्ले में ही border लगा देते हैं। तो ये चीज़ ना हमें चेक करनी होती है। अब यहाँ पर हमारा हम जो ये border लगा रहे हैं ना, ये बाद में खोल लेंगे क्योंकि हमें सिर्फ फ्रंट फ्रंट चाक में चाहिए, इतना border इसके अंदर नहीं है। अब देखिए दोस्तों एक तरफ हमारा border लग चुका है। अब यहाँ से हम दूसरी सिलाई लगाएंगे। border भी आपको चेक करना पड़ता है कितना आपका यूज़ में आएगा। अब देखिए हाथ से इसको ऐसे करो ताकि कपड़ा आपका अंदर झोल ना खाए, और फिर इसको ऐसे सिलाई लगाओ, ठीक है। अब ये सिलाई आपको उसी जगह लगानी है जो मैंने सिलाई से यहाँ पे फोल्ड किया था। इससे क्या होगा, बिल्कुल भी फिनिशिंग आपकी ख़राब नहीं होगी। और ये देखो मैं जैसे सिलाई लगा रहा हूँ, आप ऐसे सिलाई लगाते हुए जाओ। अब देखिए दोस्तों इस साइड में आप आराम से ऐसे रखो, इस साइड में इसको सही से खींच के देख लो, झोल नहीं पड़नी चाहिए। और यहाँ पे आ जाओ सिलाई लगाते हो, फिर इसको ऐसे घुमाओ, फिर इसको इस तरीके से सिलाई लगाते हुए यहाँ पर आएंगे, ठीक है। और मैं थोड़ी ना बड़ी सिलाई कर लेता हूँ, मुझे ये हिस्सा खोलना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए हम इसको ऐसे करके देखिए बिल्कुल वही तरीका है सेम। अब इसको हम अब दोस्तों ये चीज़ आपको सिखाई जा रही है, वरना हमारे हाथ काफ़ी तेज़ चलते हैं। अब इस साइड में देखो आप, बैक साइड में आप देखोगे हल्का से ये दिक्कत आई है ना, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब आपको अपने चाक ज़रूर नापने हैं, क्योंकि कभी-कभी चाक ना लगाते वक्त छोटे बड़े हो जाते हैं। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो दोस्तों इस तरीके से आप दो तरीके से चाक में border लगा सकते हो। अब मैं आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ काउंटर पे चलकर। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप ध्यान से, यहाँ पे हमारा चाक में border लगा है, वो भी एक साथ, ठीक है, जिससे कि आप भाई थोड़ा पास से दिखाना, जिससे आप बिल्कुल पता नहीं लगा पाओगे। ये देखो फिनिशिंग के साथ लग गया। अब इधर हमने आपको पहले दिखाया था सिर्फ सिंगल आपको फ्रंट फ्रंट वाली साइड में, यहाँ पे कोई border नहीं लगा। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको तरीका सिखाया है ना, ये border लगाने के दो तरीके, ये आपके इतने काम आएंगे। इसकी मदद से बिल्कुल सेम आप कोई भी लेस को भी लगा सकते हो। यानी कोई काफ़ी कस्टमर होते हैं ना जो लेस दे जाते हैं, तो यही प्रोसेस है इसी, बस ये बेसिक चीज़ें होती है। जैसे आप ये चीज़ लगाना सीख गए ना, अब आपके लिए लेस हो कोई भी चीज़ हो, आपको ज़रूरत ही नहीं है, बहुत आराम से आप इसको लगा सकते हो। तो कन्फ्यूज़न की इसमें कोई मतलब आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगी ये वीडियो देखने के बाद। और चार्ट में आप देख सकते हो कितना बेहतरीन हमने आपको ये लगाने का तरीका सिखाया है। तो दोस्तों इसी तरीके की वीडियो दोस्तों हमारे चैनल पे आती रहती है। अगर आप पहली बार देख रहे हो तो अपना प्यारा सा लाइक कर देना, और जो लोग शुरू से ही वीडियो देख रहे हैं और उनको ये तरीका अगर पसंद आया तो दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आप फिनिशिंग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ये हमने आपको चाक में border लगाने का तरीका सिखाया दो तरीके से। आपको ये तरीका कैसा लगा कॉमेंट ज़रूर करना। अब दोस्तों जाते जाते थोड़ी सी एडवर्टाइजमेंट अपनी ऑनलाइन क्लासेस के बारे में मैं करता हूँ। जो लोग वाकई में काम सीखना चाहते हैं दोस्तों हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करो। मैं आपको इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ कि अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर लेते हैं और आप मेहनत से काम सीखते हैं तो आप दोस्तों अपनी बुटीक आराम से खोल सकते हैं। अगर बुटीक नहीं खोलना चाहते तो अपने घर में ही किसी के भी कपड़े बनाकर पैसे कमा सकते हैं। इसकी फ़ीस कितनी है, क्या-क्या सिखाएंगे, कैसे सिखाते हैं, पूरी डिटेल आपको जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है इस नंबर पर मिलेगी। और अगर किसी को कटिंग करने में डर लगता है, ठीक है, काम जानते हैं, सिल सब लेते हैं, लेकिन कटिंग करने में डर लगता है, तो दोस्तों हमारे ऑनलाइन हमारे जो पेपर पैटर्न्स भी हैं, आप उसे भी परचेस कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया इसी नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करना है, और व्हाट्सएप मैसेज करने के बाद आप हमारी प्रोफाइल चेक करोगे तो आपको पैटर्न्स की फ़ोटो वगैरह भी वहाँ देखने को मिल जाएगी। मिलते हैं दोस्तों आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।